अब सुनते हैं तुलसीदास द्वारा रचित राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, पृष्ठ संख्या 10 से 18 तक। तुलसीदास। तुलसीदास का जन्म उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के राजापुर गांव में सन 1532 में हुआ था। कुछ विद्वान उनका जन्मस्थान सोरों जिला एटा भी मानते हैं। तुलसी का बचपन बहुत संघर्षपूर्ण था। जीवन के प्रारंभिक वर्षों में ही माता-पिता से उनका बिछोह हो गया। कहा जाता है कि गुरु कृपा से उन्हें राम भक्ति का मार्ग मिला। वे मानव मूल्यों के उपासक कवि थे। राम भक्ति परंपरा में तुलसी अतुलनीय हैं। रामचरितमानस कवि की अनन्य राम भक्ति और उनके सृजनात्मक कौशल का मनोरम उदाहरण है। उनके राम मानवीय मर्यादाओं और आदर्शों के प्रतीक हैं, जिनके माध्यम से तुलसी ने नीति, स्नेह, शील, विनय, त्याग जैसे उदात्त आदर्शों को प्रतिष्ठित किया। रामचरितमानस उत्तरी भारत की जनता के बीच बहुत लोकप्रिय है। मानस के अलावा कवितावली, गीतावली, दोहावली, कृष्ण गीतावली, विनय पत्रिका आदि उनकी प्रमुख रचनाएं हैं। अवधी और ब्रज दोनों भाषाओं पर उनका समान अधिकार था। सन 1623 में काशी में उनका देहावसान हुआ। तुलसी ने रामचरितमानस की रचना अवधी में और विनय पत्रिका तथा कवितावली की रचना ब्रज भाषा में की। उस समय प्रचलित सभी काव्य रूपों को तुलसी की रचनाओं में देखा जा सकता है। रामचरितमानस का मुख्य छंद चौपाई है तथा बीच-बीच में दोहे, सोरठे, हरिगीतिका तथा अन्य छंद पिरोए गए हैं। विनय पत्रिका की रचना गेय पदों में हुई है। कवितावली में सवैया और कवित्त छंद की छटा देखी जा सकती है। उनकी रचनाओं में प्रबंध और मुक्तक दोनों प्रकार के काव्यों का उत्कृष्ट रूप है। यह अंश रामचरितमानस के बाल कांड से लिया गया है। सीता स्वयंवर में राम द्वारा शिव धनुष भंग के बाद मुनि परशुराम को जब यह समाचार मिला तो वे क्रोधित होकर वहां आते हैं। शिव धनुष को खंडित देखकर वे आपे से बाहर हो जाते हैं। राम के विनय और विश्वामित्र के समझाने पर तथा राम की शक्ति की परीक्षा लेकर अंततः उनका गुस्सा शांत होता है। इस बीच राम, लक्ष्मण और परशुराम के बीच जो संवाद हुआ उस प्रसंग को यहां प्रस्तुत किया गया है। परशुराम के क्रोध भरे वाक्यों का उत्तर लक्ष्मण व्यंग वचनों से देते हैं। इस प्रसंग की विशेषता है लक्ष्मण की वीर रस से पगी व्यंगोक्तियां और व्यंजना शैली की सरस अभिव्यक्ति।
राम लक्ष्मण परशुराम संवाद। नाथ शंभु धनु भंज निहारा, होइहे केऊ एक दास तुम्हारा। आयसु काह कही किन मोही, सुनि रिसाई बोले मुनि कोही। सेवकु सो जो करे सेवकाई, अरि करनी करी करे लड़ाई। सुनहु राम जेहि शिव धनु तोरा, सहस बाहु सम सो रिपु मोरा। सो बिलगाऊ बिहाई समाजा, न तमारे जे हही सब राजा। सुनि मुनि बचन लखन मुस्काने, बोले परसु धरही अवमाने। बहु धन ही तोरी लरिकाई, कबहु न असीर से कीन्ही गोसाई। यही धनु पर ममता के ही हेतु, सुनि रिसाई कह भृगुकुल केतु। रे नृप बालक काल बस, बोलत तो ही न संभार। धनु ही सम त्रिपुरार धनु, विदित सकल संसार। लखन कहा हसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। का छति लाभ जून धनु तोरे, देखा राम नयन के भोरे। छुअत टूट रघुपति न दोसु, मुनि बिनु काज करई कत रोसु। बोले चिते परसु की ओरा, रे सठ सुनहि सुभाउ न मोरा। बालक बोली बधो नहीं तोही, केवल मुनि जड़ जानिहि मोही। बाल ब्रह्मचारी अति कोही, विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही। भुजबल भूमि भूप बिनु कीन्ही, विपुल बार मही देवन दीनी। सहस बाहु भुज छेद निहारा, परसु बिलोक महीप कुमारा। मातु पितहि जनि सोच बस, करसी महीस किशोर। गर्भन के अर्भक दलन, परसु मोर अति घोर। बिहसि लखन बोले मृदुबानी, अहो मुनीसि महाभटमानी। पुनि पुनि मोहि दिखाव कुठारू, चहत उड़ावन फूकी पहारू। इहाँ कुम्हड़ बतिया को नाही, जे तरजनि देखी मरि माही। देखी कुठारू सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। भृगुसुत समुझि जनेऊ बिलोकी, जो कछु कहीं सहो रिस रोकी। सुर महिसुर हरिजन अरुगाई, हमरे कुल इन पर न सुराई। बंधे पापु अपकीरति हारे, मार तहु पा पारी तुम्हारे। कोटि कुलिस सम बचन तुम्हारा, व्यर्थ धरहु धनु बान कुठारा।
जो बिलोकी अनुचित कहे हूँ, क्षमहु महामुनि धीर। सुनि सरोष भृगु बंस मनी, बोले गिरा गंभीर। कौशिक सुनु मंद ये हूँ बालकु, कुटिल काल बस निज गुल घालकु। भानु बंस राकेश कलंकु, निपट निरंकुशु अबुधि असंकु। काल कवलु होई है छन माही, कहूँ पुकारी खोरी मोही नाही। तुम हट कहु जो चहु उबारा, कही प्रताप बल रोष हमारा। लखन कहु मुनि सुजसु तुम्हारा, तुम्हि अछत को बरने पारा। अपने मुँह तुम आपन करनी, बार अनेक भांति बहु बरनी। नहीं संतोष तब पुनि कछु कहु, जनि रिस रोकी दुसह दुख सहु। वीर व्रती तुम छीर अछोभा, गारी देत ना पावहु शोभा। सूर समर करनी करही, कही न जनावही आप। विद्यमान रन पाई रिपु, कायर कथहि प्रतापु। तुम जो काल हाँक जनु लावा, बार बार मोहि लागी बुलावा। सुनत लखन के बचन कठोरा, परसु सुधारी हरऊ कर घोरा। अब जनि देई दोसु मोहि लोगु, कटुबादी बालकु बध जोगु। बाल बिलो की बहुत मैं बाचा, अब येहु मर निहार भा साचा। कौशिक कहा क्षमई अपराधु, बाल दोष गुण गहही न साधु। खर कुठार में अकरनु कोही, आगे अपराधी गुरुद्रोही। उतर देत छोड़ो बिनु मारे, केवल कौशिक सील तुम्हारे। ता न ये ही काटी कुठार कठोरे, गुरही उरिन होते हूँ श्रम थोरे। गाधि सुनु कह हृदय हसी, मुनि हरि हरि सूझ। आय मैं खाण न ऊख मय, अजौ न बूझ अबूझ। कयो लखन मुनि सील तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। माता पिता ही उरिन भय नी के, गुर रिनु रहा सोचु बड़ जी के। सो जनु हमरे ही माथे काढ़ा, जिन चली गए ब्याज बढ़ बाढ़ा। अब आनिन व्यबरिया बोली, तुरत देऊ मैं थैली खोली। सुनि कटु बचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सभा पुकारा। भृगुबर परसु दिखा बहु मोही, विप्र विचार बचो नृप दोही।
मिले न कबहू सुभट रन गाढ़े, दुज देवता घर ही के बाढ़े। अनुचित कही सब लोग पुकारे, रघुपति सय नहीं लखन निवारे। लखन उतर आहुति सरस, भृगबर कोप कृसानु। बढ़त देखि जल सम बचन, बोले रघुकुल भानु। प्रश्न अभ्यास। पहला, परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूट जाने के लिए कौन-कौन से तर्क दिए? परशुराम के क्रोध करने पर राम और लक्ष्मण की जो प्रतिक्रियाएँ हुई, उनके आधार पर दोनों के स्वभाव की विशेषताएँ अपने शब्दों में लिखिए। तीन, लक्ष्मण और परशुराम के संवाद का जो अंश आपको सबसे अच्छा लगा उसे अपने शब्दों में संवाद शैली में लिखिए। चार, परशुराम ने अपने विषय में सभा में क्या-क्या कहा, इन पद्यांशों के आधार पर लिखिए। बाल ब्रह्मचारी अति कोही, विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही। भुजबल भूमि भूप बिनु कीन्ही, विपुल बार मही देवन दीनी। सहस बाहु भुज छेद निहारा, परसु बिलो की महीप कुमारा। मातु पितहि जनि सोच बस, करसी महीस किशोर। गर्भन के अर्भक दलन, परसु मोर अति घोर। पांच, लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या-क्या विशेषताएँ बताईं। छह, साहस और शक्ति के साथ विनम्रता हो तो बेहतर है, इस कथन पर अपने विचार लिखिए। सात, भाव स्पष्ट कीजिए। बेहसी लखनु बोले मृदुबानी, अहो मुनीसी महाभटमानी। पुनि पुनि मोहि दिखाव कुठारू, चहत उड़ावन फूकी पहारू। खा, इहाँ कुम्हड़ बतिया को नाही, जे तर्जनी देखी मरी जाही। देखी कुठारू सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। ग, गाधि सुनु कह हृदय हसी, मुनि हरियर सूझ। अयमय खाण न ऊखमय, अजऊ न बूझ अभूझ। आठ, पाठ के आधार पर तुलसी के भाषा सौंदर्य पर दस पंक्तियाँ लिखिए। नौ, इस पूरे प्रसंग में व्यंग का अनूठा सौंदर्य है, उदाहरण के साथ स्पष्ट कीजिए। दस, इन पंक्तियों में प्रयुक्त अलंकार पहचान कर लिखिए। क, बालक बोली बधो नहीं तो ही। ख, कोटि कुलिस सम बचन तुम्हारा। ग, तुम तो कालु हाँक जनु लावा, बार बार मोहि लागी बुलावा। घ, लखन उतर आहुति सरस, भृगुबर कोपु कृसानु, बढ़त देख जल सम बचन, बोले रघुकुल भानु। रचना और अभिव्यक्ति। ग्यारह, सामाजिक जीवन में क्रोध की ज़रूरत बराबर पड़ती है। यदि क्रोध ना हो तो मनुष्य दूसरों के द्वारा पहुँचाए जाने वाले बहुत से कष्टों की चिर निवृत्ति का उपाय ही न कर सके। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का यह कथन इस बात की पुष्टि करता है कि क्रोध हमेशा नकारात्मक भाव लिए नहीं होता, बल्कि कभी-कभी सकारात्मक भी होता है। इसके पक्ष या विपक्ष में अपना मत प्रकट कीजिए। बारह, संकलित अंश में राम का व्यवहार विनयपूर्ण और संयत है। लक्ष्मण लगातार व्यंग बाणों का उपयोग करते हैं और परशुराम का व्यवहार क्रोध से भरा हुआ है। आप अपने आप को इस परिस्थिति में रखकर लिखें कि आपका व्यवहार कैसा होता। तेरह, अपने किसी परिचित या मित्र के स्वभाव की विशेषताएँ लिखिए। चौदह, दूसरों की क्षमताओं को कम नहीं समझना चाहिए। इस शीर्षक को ध्यान में रखते हुए एक कहानी लिखिए। पंद्रह, उन घटनाओं को याद करके लिखिए जब आपने अन्याय का प्रतिकार किया हो। सोलह, अवधी भाषा आज किन किन क्षेत्रों में बोली जाती है। पाठ्येतर सक्रियता। तुलसी की अन्य रचनाएँ पुस्तकालय से लेकर पढ़ें। दोहा और चौपाई के वाचन का एक पारंपरिक ढंग है। लय सहित इनके वाचन का अभ्यास कीजिए। कभी आपको पारंपरिक रामलीला अथवा रामकथा की नाट्य प्रस्तुति देखने का अवसर मिला होगा। उस अनुभव को अपने शब्दों में लिखिए। इस प्रसंग की नाट्य प्रस्तुति करें। कोही, कुलिस, उरिन, नेवारे इन शब्दों के बारे में शब्दकोश में दी गई विभिन्न जानकारियाँ प्राप्त कीजिए। शब्द संपदा, भंज निहारा अर्थात भंग करने वाला, तोड़ने वाला, रिसाई यानी क्रोध करना, रिपु अर्थात शत्रु, बिलगाऊ अर्थात अलग होना, अवमाने अर्थात अपमान करना, लरिकाई अर्थात बचपन में, परसु अर्थात फरसा, कुल्हाड़ी के तरह का एक शस्त्र, कोही यानी क्रोधी, महिदेव अर्थात ब्राह्मण, बिलोक यानी देखकर।
अर्भक अर्थात बच्चा, महाभट यानी महान योद्धा, मही अर्थात धरती, कुठारू यानी कुल्हड़ा, कुम्हड़बतिया यानी बहुत कमज़ोर, निर्बल व्यक्ति, काशी फल या कुम्हड़े का बहुत छोटा फल, तर्जनी अर्थात अंगूठे के पास की उंगली, कुलिस अर्थात कठोर, सरोष यानी क्रोध सहित, कौशिक अर्थात विश्वामित्र, भानुवंश यानी सूर्यवंश, निरंकुश अर्थात जिस पर किसी का दबाव ना हो, मनमानी करने वाला, असंकु यानी शंका रहित, घालुकु यानी नाश करने वाला, काल कवलु अर्थात जिसे काल ने अपना ग्रास बना लिया हो, मृत, अबुधु अर्थात ना समझ, खोरी यानी दोष, हटकह अर्थात मना करने पर, अछोभा अर्थात शांत, धीर, जो घबराया ना हो, बदजोगु यानी मारने योग्य, अकरुण अर्थात जिसमें करुणा ना हो, गाधि सुनु अर्थात गाधि के पुत्र यानी विश्वामित्र, अयमय अर्थात लोहे का बना हुआ, नेवारे अर्थात मना करना, ऊखमय अर्थात गन्ने से बना हुआ, कृसानु यानी अग्नि। यह भी जाने, दोहा एक लोकप्रिय मात्रिक छंद है जिसकी पहली और तीसरी पंक्ति में तेरह तेरह मात्राएँ होती हैं और दूसरी और चौथी पंक्ति में ग्यारह ग्यारह मात्राएँ। चौपाई यह एक मात्रिक छंद है, चार पंक्तियों का होता है और इसकी प्रत्येक पंक्ति में सोलह मात्राएँ होती हैं। तुलसी से पहले सूफी कवियों ने भी अवधी भाषा में दोहा चौपाई छंद का प्रयोग किया है, जिसमें मलिक मोहम्मद जायसी का पद्मावत उल्लेखनीय है। परशुराम और सहस्त्रबाहु की कथा। पाठ में सहस्रबाहु सम सो रिपुमोरा का कई बार उल्लेख आया है। परशुराम और सहस्त्रबाहु के बैर की अनेक कथाएँ प्रचलित हैं। महाभारत के अनुसार यह कथा इस प्रकार है। परशुराम ऋषि जमदग्नि के पुत्र थे। एक बार राजा कार्तवीर्य सहस्त्रबाहु शिकार खेलते हुए जमदग्नि के आश्रम में आए। जमदग्नि के पास कामधेनु गाय थी, जो विशेष गाय थी। कहते हैं वह सभी कामनाएँ पूरी करती थी।
कार्तवीर्य सहस्त्रबाहु ने ऋषि जमदग्नि से कामधेनु गाय की मांग की। ऋषि द्वारा मना किए जाने पर सहस्त्रबाहु ने कामधेनु गाय का बलपूर्वक अपहरण कर लिया। इस पर क्रोधित हो परशुराम ने सहस्त्रबाहु का वध कर दिया। इस कार्य की ऋषि जमदग्नि ने बहुत निंदा की और परशुराम को प्रायश्चित करने को कहा। उधर सहस्त्रबाहु के पुत्रों ने क्रोध में आकर ऋषि जमदग्नि का वध कर दिया। इस पर पुनः क्रोधित होकर परशुराम ने पृथ्वी को क्षत्रिय विहीन करने की प्रतिज्ञा की।